यहां पर किस तरह से इस अंदोलन से जुड़े थे जी हम जिला बुलेंगे से आए हैं मेरा नाम समीम हुसेन अगर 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 देख चुछ बारते किसान यून यान असली संगर्ष अब आपके बाद यानि के दो चार दिन पास ताद दिन के अंदर पूरे यहां से तेंट हमारे अपने अपने घर सहने पहुंच जाएंगे तो आप एक साल संगर्ष करने की जीत है और हमारे खोए हुए 703 कसान जा 709 कसान है उनकी बलिदान की जीत है और हमारे जो सिवादार बावा लोग Are जिननोंने बड़े दूमदाम से और श्र Alone के साथ वीज़रवई सर्बे का चलाया हुआ लंगर इस वे जेवा करी है उनीका जोगदन है तेश के अंतर 22 जो भाशा है हमारी उन भाशा के लग लग बोलने वाले लोगों का यहां जोगदन है तो यह जो पूरा अंदोलन है यह जो संगाश पिछले एक साल से चल रहा था इसको लोग आप एक जीत के तोर पर देख रहे हैं औ तो आप लोग एक एक करके अपने घर वापस जाएंगे लेकिन एक सेलिब्रेशन के साथ जाएंगे मेरे साथ जावेद भी जुड़े हुए है इस वक्त सिंगू बॉर्डर से जावेद जो तस्वीरे हम गाजीपूर बॉर्डर से इतिशान दिखा रहे हैं आप बताइए सिंगू बॉर्डर में क्या स्थिती है घर वापसी होनी शुरू हो चुकी है सिंगू बॉर्डर पर बहुत जबर्दस तस्वीरे में आपको दिखाना चाहता हूं सिंगू बॉर्डर वो जगह जाए एक साल से किसान धरना दे रहे थे और देखिए यह जहां तक कैमरे की नजर जाएगी आपको किसानों की गाड़िया नजर आएगी जंडे लगे सब्सक्राइब बिल्कुल किसान अंदोलन ने पूरी तुनिया को एक रास्ता दिखाया है और मोधी सरकार जो इटलर साही की चाल चल रही थी उसको चुखाया है बिल्कुल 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 मैं आपको रोकूंगी एक सेकिन आपको रोकूंगी जावेड यह तस्वीरे में दिखा देती हूँ देखिए गुरुगरंस साहिब यहां पर है जो यहां पर अर्दास होने वाली है यहां पर अर्दास होगी उसके बाद 11 बजे यहां से व आप दिखा दीजिए और तमाम किसान यहां पर इखटा होने शुरू हो चुके हैं यहीं पर मंच के पास हम लोग मौजूद हैं अरदास होगी पीछे आप देखिए जथे यहां पर पहुंच रहे हैं एक एक करके और मीजा का भारी जमावड़ा है इसके बाद यहां से जो त इस मौके को देखने क्योंकि हम कह सकते कि एक साल तक आंदोलन चला शायद ऐसा कभी नहीं हुआ कि किसी मुद्धे को लेकर एक साल आंदोलन चला हो आज किसान वापस जारे हैं बहुत ज्यादा खुश है और बहुत अच्छी बात है यह लोगों के लिए बहुत खुशी का है यह किसानों की एकता ने आज यह सब थाभित करा है कि ऐसे लोग भी है जो कूरे दुनिया को हिला सकते हैं वह सब्सक्राइब का मुद्धा आभी रहे गांदोलन की बात कर रहे हैं आज जब घर लोटेंगे तो क्या कहेंगे घर जाकर एक साल आप लोग यहां पर टिकर रहें लंबा अंदूने चला लंबा चला यहां से लगतार गुजर रही है अब तस्वीर देखिए किस तरीके से यहां सिंगू बॉडर पर जमावड़ा है और देखिए यह जो सड़क है जो रास्ता पंजाब के लिए जाता है दि आपको दिखाओंगा कुछ किसानों से बात भी कराओंगा जो अपने ट्रेक्टर ट्रॉल्यों के साथ लगतार आगे बढ़ रहे देगे यह किसानों की गाडिया है यहां जिसान हाँ एक साल से सिंगू बोडर पर जमे थे कितने दिन बाद बाद आ रहे हैं एक साल हो गया एक साल हो गया वहीं बढ़े यह सामान इसी ट्रेक्टर में ट्रॉली में लादे हुए मैं आपको दिखाना चाहूंगा यह तस्वीर देगे यहां पर सब लोग लोट रहे हैं यह ट्रेक्टर लगतार आगे पड़े खूश है आप बेलकुल खूश है जी बिलकुल खूश ह तो यह तस्वीर सिंगू बोटर की जहां कैमरे की नजर जाएगी गाड़ियां की गाड़ी नजर आ रही है ट्रेक्टर ट्रॉलियां